जहाँ से एंड किया था वहीं से स्टार्ट कर दिया है आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि देखिए साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और फिर भी मैं किचन को साफ़ करके, स्लैब को साफ़ करके और गैस की पटिया को साफ़ करके, स्लैब को साफ़ करके यार, और उसके बाद में ना बर्तन वगैरह साफ़ करके फिर ही अपने किचन की लाइट्स ऑफ़ करके और सोऊंगी। तो मतलब आप लोगों को, भाई लोगों नहीं सॉरी बहन लोगों, <laughs> आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि भाई ऐसे ही सोना चाहिए सबको, कि किचन को एकदम क्लियर करके फिर सोना चाहिए। वैसे तो यार आप लोग ऐसे ही सोते होगे मेरी तरह ही कि क्लीन करके। आजकल तो सब इंटेलिजेंट हो गए, मैं भी क्या ज्ञान बांट रही हूँ, पर यह है कि हाँ बता दो कि ऐसा करना चाहिए। जो न्यू है और न्यू अपनी लाइफ स्टार्ट कर रहे हैं उनको बता दूँ कि ऐसा करना अच्छा होता है, तो इससे हेल्थ भी अच्छी रहती है और भगवान की दया से वेल्थ भी आ ही जाती है। तो कहते हैं ना कि paisa sab kuch nhi hota h, लेकिन बहुत कुछ होता है आज के समय में। और लेकिन इतना भी नहीं भागना चाहिए पैसे के पीछे हस्बैंड जी की जैसे हमारे कि घर गृहस्थी बच्चे बीवी सबको भूल जाओ <laughs> ऐसा भी नहीं होना चाहिए। वही लिमिट में अपनी मतलब करना चाहिए, अपनी लाइफ को भी इंजॉय करना चाहिए। इन्होंने तो अपनी लाइफ को एंजॉय करना ही बंद कर दिया। पता है जब मेरी शादी हुई थी ना उस टाइम पे ये इतना मतलब घूमने में इन, इनका मतलब इनका जो हॉबीज़ है ना वो पता है क्या है, आप यकीन नहीं करोगे। इनको इनको इनकी हॉबीज़ है कि अच्छे से रेडी होना, घूमना फिरना, ये सब कुछ करना। और आज इनको देख करके मतलब इतना ये चेंज हो गए ना अपनी लाइफ में, ओ my God, मैं आपको क्या ही बताऊँ। स्टार्टिंग में जब मैं आई थी ना तो मैं इसी चीज़ से दुखी थी कि आए दिन कभी कहीं कभी कहीं चले जाया करते थे, और अब अब इनको इतना भी टाइम नहीं है कि कहीं मतलब एक मंदिर तक भी चले जाएं। तो ये है कि लाइफ में ना आप इतने भी बिजी मत हो कि आप मतलब अपने आप को ही खो दो। तो खैर कोई बात नहीं, जो है सो है, उसमें खुश रहना चाहिए। और मुझसे कोई कहीं कह रहा था कि है ना अपने मतलब वो करो, क्या करते हैं, हाँ मेले चले जाओ। तो मेले कब जाऊँ मैं मेला, साढ़े ग्यारह बजे कि बारह बजे? अरे यार इंडिया में रहते हैं, कनाडा या फिर कहीं बाहर के देशों में नहीं रहते हैं जहाँ पर रात के टाइम में सुबह होती है। तो यहाँ इंडिया में रह कर के इनकी रात के टाइम में सुबह होती है। ये वाली कहानी अलग है मेरी। तो दुख भरी दास्तान सुना रही हूँ दोस्तों, अपनी दुख भरी दास्तान सुना रही हूँ। <laughs> यहाँ पर ना ये मठरी की चाट मिलती है, जिसके अंदर ये मठरी होती है ये वाली, उसके अंदर चटनी डली होती है, मिर्ची और प्याज डला हुआ होता है और ना थोड़ी सी नमकीन डली हुई होती है। तो इस तरह से बना करके और ना मतलब बहुत अच्छी लगती है खाने में। एक सिंपल सी मठरी का भी इस तरह से करके और बहुत यम लगती है, बहुत। शाम हो चुकी है दोस्तों, मैं बना रही हूँ यहाँ पे शाम मतलब रात के लिए खाना बना रही हूँ, डिनर रेडी कर रही हूँ। तो मैंने आलू कट कर लिए थे, यहाँ पे मैंने मेथी ना आ, कल ही साफ़ कर ली थी, लेकिन मैंने इसको बनाया नहीं था। तो यहाँ पर मैंने इसको निचोड़ने के लिए रखी हुई थी और बस इनको कट कर लूँगी और फिर उसके बाद में मैं मेथी आलू की सब्ज़ी को छोंक दूँगी। और मेथी को कट करते करते ही मतलब मेथी को कट करने के बाद में ना इसको ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना चाहिए, वरना सब्ज़ी ना थोड़ी कड़वी बनती है, इसलिए कट करते करते के बीच में ही मैं ना बना लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ना तेल गरम करने के लिए रख दिया था, मिर्ची डाल दी थी, जीरा डाल दिया था, उसके बाद में मिर्ची डाली, फिर मसाले डाले, आलू ऐड कर दिए हैं और आलूओं को भून लूँगी। उसके बाद में इसको थोड़ा सा ढक करके कुक होने दूँगी। और तब तक मैं यहाँ पर ना जो मेथी बची कुची है, मतलब कि थोड़ी सी तो मैंने कट कर ली है, थोड़ी सी मैं कट कर रही हूँ और एक बार की और फिर कट करनी होगी, तो फिर मैं जल्दी जल्दी से इसको कट कर लूँगी। कट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और वैसे तो है ना मैं ऐसे ही कट कर लेती हूँ सारी चीज़ें, लेकिन ये हरी सब्जियाँ होती है ना, इनको मैं चॉपिंग बोर्ड पे ही है ना कट करती हूँ, मुझसे है ना वैसे नहीं कट होती है। जैसे दरात वगैरह लेकर के काट लेते हैं ना, ऐसे भी नहीं होती। वैसे मेरे पास दरात है भी नहीं, लेकिन मेरे से कटती नहीं। और ये जो चाकू है ना, इससे भी अगर काटते हैं ना तो बड़ी सेफली काटना चाहिए। कई बार मेरे दो तीन बार ना मेरे नाखून ही कट गया अंगूठे का, तो इसलिए ना इससे भी बड़े सो है ना ढंग से काटना चाहिए। पर वो ये है कि करते करते ना आदत हो जाती है। तो यहाँ पर मैं आलूओं को देख ले रही हूँ और फिर साथ में मैंने इसके अंदर ना मेथी डाल दी है और साथ ही मैं इसके अंदर नमक भी ऐड कर दूँगी। जैसे आपको नमक का अंदाज़ा नहीं होता है तो आप है ना मेथी डाल करके थोड़ी सी देर ऐसे ही ढक करके पकने दीजिए। जब मेथी थोड़ा सा पानी को रिलीज़ कर देगी उसके बाद में नमक डालिए, लेकिन मैंने अभी डाल दिया था। और जब मेथी आलू बन जाएंगे तो फाइनली इसके अंदर मैंने गरम मसाला और अमचूर पाउडर डाल दिया है, क्योंकि है ना मेथी थोड़ी कड़वी सी होती है ना, तो इसके अंदर अमचूर पाउडर डालो तो सही रहता है, मतलब कि इससे ना थोड़ा कड़वा कड़वाहट भी कम हो जाती है। और तेल छूटने तक है ना ऐसे ही इसको बनने। शाम हो चुकी है दोस्तों और यहाँ पे मैं बना रही हूँ, सोचिए क्या बना रही हूँ, एक बार फिर से मैं बना रही हूँ चावल, वो भी नमकीन वाले चावल। मुझे नमकीन वाले चावल इतने ज़्यादा पसंद है ना कि मैं डेली खा सकती हूँ। लेकिन कैसे चावल जो खिले खिले से ऐसे बढ़िया से देखने में होते हैं ना, वो वाले नहीं, थोड़े से घुटे हुए से और थोड़े गीले गीले से चावल होते हैं ना, वो वाले अच्छे लगते हैं। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ चावल। चिमनी चला दी है तो चिमनी की आवाज़ आने लग जाती है। तो जब चिमनी जल जाती है ना तो उसके बाद में फिर वॉइस ओवर ही करना पड़ता है और चिमनी जलाना भी ज़रूरी है क्योंकि कोई खिड़की नहीं है तो फिर धुआं वगैरह कहाँ से जाएगा, पूरे घर के अंदर है ना धांस ही धांस हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने ना कुकर के अंदर तेल डाल लिया था, उसके बाद में मैंने ना टमाटर डाले, हरी मिर्ची डाली, आलू डाले और साथ में मसाले डाले। अगर मटर हो तो मटर ज़रूर डालिए, गोभी हो तो गोभी डालिए, मतलब कि ये वाले चावल तो ऐसे हैं, इसके अंदर जितनी भरमार सब्जियाँ डाल सकते हैं ना उतनी डालिए और फिर बना करके खाइए। पर मेरा यह है कि मुझे खिले खिले चावल अच्छे नहीं लगते, नमकीन वाले, वो वाइट वाले तो खिले खिले ही अच्छे लगते हैं, ये वाले मुझे है ना ऐसे थोड़े से गीले गीले से चिपके चिपके से होते हैं ना वो अच्छे लगते हैं, और वो भी गरम गरम।
तो यहाँ पे बस मैंने ना पानी डाल दिया था, नमक ऐड कर दिया है, उसके बाद में ढक्कन लगा करके एक सीटी ले लूँगी। अभी चल रहा है हस्बैंड जी का इंतज़ार और बज रहे हैं साढ़े दस और आज है ना ग्रोसरी का कुछ कुछ सामान भी आया था, मतलब नीचे तो आ गया, ये लेकर के आ गए थे हस्बैंड जी। हमारे इकट्ठा ही आता है, नीचे का भी सामान इकट्ठा ही आता है, हस्बैंड जी ले आते हैं। और यहाँ पर ना लेकिन चीनी और आटा हर्षित ऊपर ले आया था और बाकी का सामान मम्मी ने अभी खोला नहीं है, जब खोल लेंगी तो फिर ऊपर पहुँचा देंगी। मैं बस पर्चा लिख करके दे देती हूँ, फिर वो अपने हिसाब से ना भेज देते हैं। तो यहाँ पर ये होता है। और हर्षित क्या कर रहा है, हर्षित जो दुकान का माल आया था ये डलिया वगैरह, तो उनको ऊपर शिफ्ट कर रहा है। ये डलिया दिख रही है, तो हमारे एक ये भी काम रहता है, मैं हर्षित की मदद करा लेती हूँ। दोस्तों ये वाला गाना बना है ना, इंतज़ार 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 मुझे मेरे यार का, यार या प्यार जो भी है ना, ये जो सॉन्ग है ना ये स्पेशली मेरे लिए ही बना है, क्योंकि हम इंतज़ार करते रहते हैं। साढ़े दस बजे हम लोगों ने हर्षित और मैंने खाना खा लिया था, क्योंकि हम लोग चावल बन गए थे और चावल बनने के बाद में फिर वेट नहीं होता, और मैंने सोचा कि आ ही जाएंगे ग्यारह बजे तक तो, लेकिन ये अभी तक भी नहीं आए। और टीवी हमारी ख़राब पड़ी हुई है, फ़ोन का हमारे ये रहता है कि है ना आ, मैं वीडियो कैमरा भी यूज़ करती हूँ, उसके बाद में एडिट के लिए भी करती हूँ, और बाकी के छोटे मोटे और भी काम होते हैं, थंबनेल लगाना, एडिट एडिट तो करना है ही है मेन, लेकिन थंबनेल लगाना, टैक्स वगैरह लगाना, ये सारे काम रहते हैं, तो वो भी मोबाइल से होते हैं। कुछ कुछ हर्षित भी अपने ना उसके व्हाट्सएप पे ना जैसे फ्रेंड्स वगैरह, फ्रेंड्स का सर्कल है, तो वो आपस में ना नोट्स वगैरह शेयर करते हैं, तो ये उसमें भी मतलब जैसे कई बार होता है ना रह जाते हैं स्कूल में, तो वो उससे ही लेकर के और फिर ना नोट करता है। तो काफ़ी फ़ोन है ना यूज़ होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं इसके अलावा और कुछ चलाऊँगी फ़ोन के अंदर, तो बेचारे इसको भी आराम की ज़रूरत है भाई, इसको भी आराम की ज़रूरत है। इंसान नहीं है तो क्या हुआ, मशीन है, लेकिन फिर भी इसको भी आराम की ज़रूरत है। और वैसे भी मैं ना वीडियो अपलोड करती हूँ ना तो नेट हमारा वैसे ही उड़ जाता है, सारा ख़त्म हो जाता है, थोड़ा बहुत नेकात बचता है तो वो ऐसे हो जाता है। और टीवी हमारी ख़राब पड़ी है तो इंतज़ार करना है ना इतना भारी पड़ जाता है ना कि मैं आप लोगों को क्या ही बताऊँ। <laughs> तो इसलिए मैं बुक्स लेकर के बैठ जाती हूँ कि कुछ तो मतलब कैसे तो टाइम पास हो ना। जैसे मैं वीडियो बनाती हूँ उसके बाद में मैं हाथ के हाथ एडिट भी करती रहती हूँ जब भी टाइम मिलता है जैसे जैसे। तो फिर जैसे ही मैं फ़ोन को लेती हूँ हाथ में और जैसे ही ये आ गए तो बस इनका पता है एक ही डायलॉग होता है, सारे दिन बस फ़ोन में ही लगा रहा कर, लगी रह कर। ये नहीं मालूम कि नेट कितना बचा था, <coughs> सारा तो वीडियो अपलोड करने में ही निकल जाता है, थोड़ा बहुत हर्षित चला लेता है। मेरे पास नेट ही कितना बचता है इनका, बस एक यही डायलॉग सुन करके मेरा फिर फ़ोन चलाने का भी मन नहीं करता। टीवी वैसे नहीं चलती, फ़ोन वैसे नहीं चला सकते, बस हमारी लाइफ क्या ही बताऊँ, इतनी बोरिंग लाइफ है ना कि मैं क्या बताऊँ दोस्तों, अगर आप लोग ना हो तो मेरा पता ही नहीं क्या ही हो। अब कम से कम ये तो है कि मैं आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ लेती हूँ, आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाती हूँ, एडिट करती हूँ, तो मेरा थोड़ा सा ऐसा लगता है कि हाँ मैंने खुद के लिए कुछ किया। नहीं तो मुझे ऐसा लगता है कि हस्बैंड जी के लिए कर लिया, बच्चों के लिए कर लिया, खुद के लिए क्या करा। एक ये वीडियो ही है जो एक ऐसा सहारा है जिससे मुझे लगता है कि हाँ मैंने कुछ अपने लिए किया। अभी बज रहे हैं रात के साढ़े ग्यारह और मैं कर रही हूँ वेट अपने हस्बैंड का। दुकान बढ़ा के आए ही नहीं अभी तक ही। मैंने सोचा बाहर ही टहल लो, अंदर ना नींद सी आने लग जाती है। आधी रात हो गई है, साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। एक टाइम वो था, पापा जब मेरी शादी नहीं हुई थी तो मेरे पापा पाँच बजे ही आ जाते थे ड्यूटी से और मैं, हम लोग है ना आठ, ज़्यादा से ज़्यादा नौ नौ बजे तक हम लोग सो जाया करते थे। और यहाँ पर देखिए एक लड़की की लाइफ है ना कैसे चेंज होती है। और अब ये तो आएंगे जब ही आएंगे, तब तक है ना अब इस वीडियो को और लंबा क्या खींचना। तो अब मैं इस वीडियो को इतना ही रखना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। कोई भी कमेंट है, कोई भी सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू मुझे कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, कीप एंजॉइंग। जय माता दी, राधे राधे, हरे कृष्णा।